हेलो दोस्तों, मेरा नाम है तुहिन, आप देख रहे हैं High-Tech Bro. आज मैं इस वीडियो में आप सबको दिखाने वाला हूँ पांच सबसे अच्छा DSLR Camera साठ हज़ार रुपये के अंदर। अगर आप फोटोग्राफी करना चाहते हैं और ब्लॉगिंग करना चाहते हैं और बस यूट्यूब वीडियो बनाने के लिए एक DSLR Camera ढूंढ रहे हैं तो इस वीडियो को आखिर तक देखिए, क्योंकि आपको पता चल जाएगा आपके लिए कौन सा कैमरा बेस्ट होने वाला है साठ हज़ार रुपये के अंदर। अगर आप पहली बार हमारा वीडियो देख रहे हैं तो हमारे चैनल High-Tech Bro को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल सेलेक्ट कर लीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन मिले जब भी हम लोग न्यू वीडियो अपलोड करें। और आगे अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक जरूर कर देना। तो सबसे पहले जो कैमरा हमारे लिस्ट में है वो सोनी की तरफ से है, उसका नाम है Sony A6000Y। इसमें आपको मिलता है 24.3 मेगापिक्सल का APS-C CMOS sensor और ये आता है बाईं एक्स के इमेज प्रोसेसिंग के साथ। अब ISO range के बारे में बात करें तो इसमें आपको मिलता है 100 से 25600 तक ISO range, जिसको आप एक्सपैंड कर सकते हैं इक्यावन हज़ार दो सौ तक। और इस DSLR Camera से आप फुल HD video record कर सकते हैं 60 FPS में। और इसमें आपको मिलता है एक सौ उन्यासी ऑटो फोकस पॉइंट और एक कैमरा 6 FPS में कंटिन्यूस शूटिंग कर सकता है। और आपको इसमें मिलता है 3 इंच का टिल्टिंग LCD display. अब बैटरी लाइफ के बारे में बात करें तो इसमें आपको मिलता है 360 शॉट्स का बैटरी लाइफ और ये आता है बिल्ट इन वाईफाई और NFC के साथ। और आपको सोनी का DSLR Camera मिल जाएगा फिफ्टी फोर थाउजेंड रुपीज़ के अंदर। इसमें आपको बहुत ही अच्छा इमेज क्वालिटी मिलता है और उसके साथ बहुत ही फास्ट कंटिन्यूस शूटिंग और आपको इसमें एक सौ उन्यासी ऑटो फोकस पॉइंट भी मिलता है जो कि बहुत ही बढ़िया है। लेकिन इसमें आपको टच स्क्रीन नहीं मिलता है और इसका बैटरी लाइफ भी थोड़ा सा लो है। आपको ये DSLR Camera और इस वीडियो में दिखाए गए सारे DSLR Camera का Best Buying Links हमारे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप वहाँ पे जाके कोई भी कैमरा खरीद सकते हैं और उसके बारे में जान सकते हैं। अगर आप हमारे दिए हुए लिंक से खरीदते हैं तो हमारे चैनल को थोड़ा सपोर्ट मिल जाता है ऐसे ही और भी वीडियो बनाने के लिए। तो अगर आपको कोई भी DSLR Camera खरीदना है तो हमारा डिस्क्रिप्शन जरूर चेक कीजिए। अब इसके बाद हमारी लिस्ट में जो DSLR Camera है वो कैनन की तरफ से है, उसका नाम है Canon EOS 200D Mark II। इसमें आपको मिलता है 24.2 मेगापिक्सल का APS-C CMOS sensor और ये कैमरा आता है डिजिक 8 के इमेज प्रोसेसिंग के साथ। अब ISO range के बारे में बात करें तो इसमें आपको मिलता है 100 से 25600 तक ISO range. आप इसको एक्सपेंड भी कर सकते हैं इक्यानवे हज़ार दो सौ तक। और इस कैमरे से आप फुल HD video record कर सकते हैं 60 FPS में और उसके साथ आप इसमें 4K recording भी कर सकते हैं, लेकिन बस 25 FPS में। और ये आता है 9 ऑटो फोकस पॉइंट के साथ और इसमें आप 5 FPS में कंटिन्यूस शूटिंग कर सकते हैं। और आपको इसमें मिलता है 3 इंच का LCD touch screen. अब बैटरी लाइफ के बारे में बात करें तो इसमें आपको मिलता है 1070 शॉट्स का बैटरी लाइफ और इसमें आपको मिलेगा बिल्ट इन वाईफाई और ब्लूटूथ। कैनन का DSLR Camera आपको मिल जाएगा साठ हज़ार रुपये के अंदर। ये बहुत ही कॉम्पैक्ट और लाइट वेट है और इसका इमेज क्वालिटी बहुत ही अच्छा है और आपको इसमें 4K का वीडियो रिकॉर्डिंग का भी सपोर्ट मिलता है और उसके साथ आपको इसमें लंबा बैटरी लाइफ भी मिलता है।
अब इसके बाद जो कैमरा हमारे लिस्ट में है वो भी कैनन की तरफ से है, उसका नाम है Canon EOS 800D। इसमें आपको मिलता है 24.2 मेगापिक्सल का dual pixel APS-C CMOS sensor और ये आता है डिजिक 7 का इमेज प्रोसेसिंग के साथ। अब आईएसओ रेंज के बारे में बात करें तो इसमें भी आपको मिलता है 100 से 25,600 तक आईएसओ रेंज, जिसको आप बढ़ा सकते हैं 91,200 तक। और इस DSLR camera से आप फुल एचडी वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं 60 FPS में। और इसमें आपको मिलता है 45 ऑटो फोकस पॉइंट और ये कैमरा 6 FPS में कंटिन्यूस शूटिंग कर सकता है। और आपको इसमें मिलता है 3 इंच का LCD touch screen. अब बैटरी लाइफ के बारे में बात करें तो इसमें आपको मिलता है 600 शॉट्स का बैटरी लाइफ और बिल्ट इन वाईफाई, NFC और ब्लूटूथ। और ये कैमरा आपको मिल जाएगा इक्यानवे हज़ार रुपये के अंदर। इसमें आपको बहुत ही अच्छा इमेज क्वालिटी मिलता है और इसका लाइव व्यू में भी आप ऑटो फोकस यूज़ कर सकते हैं, लेकिन इसमें आपको वीडियो स्टेबलाइजेशन नहीं मिलता है। अब इसके बाद नंबर 2 पे जो कैमरा हमारे लिस्ट में है वो निकॉन की तरफ से है, उसका नाम है Nikon D5600। इसमें आपको मिलता है 24 मेगापिक्सल का APS-C CMOS sensor और ये आता है एक्सपीड 8 के इमेज प्रोसेसिंग के साथ। अब आईएसओ रेंज के बारे में बात करें तो इसमें आपको मिलता है 100 से 25,600 तक आईएसओ रेंज और इस DSLR camera से आप फुल एचडी वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं 60 FPS में। और इसमें आपको बिल्ट इन स्टेरियो साउंड भी मिलता है और ये कैमरा आता है 39 ऑटो फोकस पॉइंट के साथ और आप इसमें 5 FPS में कंटिन्यूस शूटिंग कर सकते हैं। और इसमें आपको मिल जाएगा 3.2 इंच का LCD touch screen. अब बैटरी लाइफ के बारे में बात करें तो आपको इसमें मिलता है 820 शॉट्स का बैटरी लाइफ और बिल्ट इन वाईफाई, NFC और ब्लूटूथ। और निकॉन का ये DSLR camera आपको मिल जाएगा पचास हज़ार छः सौ रुपये के अंदर। इसमें आपको बहुत ही easy to use auto focus मिलता है और इसका बैटरी लाइफ बहुत ही बढ़िया है। और उसके साथ आपको इसमें माइक्रोफोन का पोर्ट भी मिलता है, लेकिन इसका वीडियो का ऑटो फोकस उतना अच्छा नहीं है और इसमें यूएसबी चार्जिंग भी नहीं मिलता है। अब सबसे आखिर में हमारी लिस्ट का नंबर 1 DSLR camera बताने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आप में से 97% लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है। अब बस आते हैं वीडियो देख के चले जाते हैं बिना लाइक और सब्सक्राइब किए बगैर। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा है तो एक लाइक जरूर कर देना और अगर आप आगे भी हमारा वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, सब्सक्रिप्शन एकदम ही फ्री है। अब सबसे आखिर में नंबर 1 पे जो DSLR camera है वो कैनन की तरफ से है, उसका नाम है Canon EOS 77D। इसमें आपको मिलता है 24.2 मेगापिक्सल का APS-C dual pixel CMOS sensor और ये आता है डिजिक 7 के इमेज प्रोसेसिंग के साथ। अब आईएसओ रेंज के बारे में बात करें तो इसमें भी आपको मिलता है 100 से 25,600 तक आईएसओ रेंज, जिसको आप बढ़ा सकते हैं 91,200 तक। और इस DSLR camera में आप फुल एचडी वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं 60 FPS में। और इसमें भी आपको मिलता है बिल्ट इन स्टेरियो साउंड और उसके साथ 45 ऑटो फोकस पॉइंट और आप इससे 6 FPS में कंटिन्यूस शूटिंग भी कर सकते हैं। और आपको इसमें मिलता है 3 इंच का LCD touch screen. अब बैटरी लाइफ के बारे में बात करें तो इसमें आपको मिलता है 600 शॉट्स का बैटरी लाइफ और बिल्ट इन वाईफाई, NFC और ब्लूटूथ। और कैनन का ये कैमरा आपको मिल जाएगा पचास हज़ार रुपये के अंदर। इसमें आपको मिलता है सबसे अच्छा इमेज क्वालिटी इस प्राइस पॉइंट में और उसके साथ आपको इसमें डिजिटल वीडियो स्टेबलाइजेशन भी मिलता है और इसका बैटरी लाइफ भी अच्छा है, लेकिन इसमें आपको कोई भी इन्वायरमेंटल सीलिंग नहीं मिलता है, तो आपको ये कैमरा थोड़ा सा संभल के यूज़ करना पड़ेगा।
अब सबसे आखिर में बात करते हैं कौन सा DSLR Camera आपको लेना चाहिए। अगर आपको बेस्ट इमेज क्वालिटी चाहिए तो आपको लेना चाहिए कैनन का EOS 77D, क्योंकि इस प्राइस पॉइंट में आपको इसमें सबसे अच्छा इमेज क्वालिटी मिलता है और उसके साथ आपको इसमें वीडियो स्टेबलाइजेशन भी मिलता है। तो अगर आप वीडियो रिकॉर्डिंग और फोटोशूट करना चाहते हैं तो ये आपके लिए बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। लेकिन अगर आपको ये कैमरा नहीं लेना है तो आपके पास और एक ऑप्शन है जो कि है निकॉन का D5600। इसमें भी आपको बहुत ही अच्छा इमेज क्वालिटी मिलता है और इसका बैटरी लाइफ भी बहुत ही अच्छा है और आपको इसमें माइक्रोफोन पोर्ट भी मिलता है। तो अगर आपके पास कोई माइक है जिसको आप यूज़ करना चाहते हैं अच्छा साउंड क्वालिटी के लिए तो आप वो भी कर सकते हैं इस कैमरा से। लेकिन अगर आप 4K रिकॉर्डिंग करना चाहते हैं तो आपको लेना चाहिए कैनन का ही EOS 200D Mark II। इसमें आप 4K रिकॉर्ड कर सकते हैं और इसका बैटरी लाइफ भी बहुत ही बढ़िया है। तो ये था हमारे लिस्ट का पाँच सबसे अच्छा DSLR Camera साठ हज़ार रुपये के अंदर। आपको इन सारे कैमरास का बेस्ट बाय लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप वहाँ पे जाके कोई भी कैमरा चेक कर सकते हैं और खरीद सकते हैं। अगर आप अभी तक हमारा वीडियो देख रहे हैं तो इस वीडियो को एक लाइक कर देना और कमेंट में बताइए कौन सा कैमरा आपको लगता है बेस्ट है साठ हज़ार रुपये के अंदर। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। तो इस वीडियो में बस इतना ही, आप सबसे फिर से मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।